हेलो students, कैसे हैं आप सब लोग? Good good morning all of you. तो बच्चों आज हमारे पास SURFACE CHEMISTRY का नेक्स्ट lecture है। अभी तक देखो हम लोगों ने बहुत सारे टाइप्स और Classification of Colloids पढ़ लिए कि किस तरीके से हम लोग Colloids को क्लासीफाई कर सकते हैं, कैसे उनको डिवाइड कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट क्लासिफिकेशन में। बहुत सारी चीज़ें हैं जो हम लोगों ने देख ली। आज हम लोग पढ़ेंगे कि कैसे हम लोग Colloids की प्रिपरेशन करते हैं, मतलब कि कौन-कौन से ऐसे मेथड्स हैं जिनके थ्रू हम लोग Colloids को प्रिपेयर करते हैं। देखो हमने दो टाइप के Colloids पढ़े थे, एक था लायोफिलिक Colloids और एक था लायोफोबिक Colloids. अब लायोफिलिक Colloids के केस में क्या था बच्चों, जो डिस्पर्स फेज और जो डिस्पर्जन मीडियम था उन दोनों के बीच में अट्रैक्शन थी, है ना। तो उसको मैंने बताया था कैसे प्रिपेयर करते हैं। सिंपली पोटैटो को वाटर में डालो तो स्टार्च सारा बाहर आ जाएगा, स्टार्च और पानी का कोलॉइडल सॉल्यूशन बन जाएगा। यानी कि अगर मुझे लायोफिलिक Colloids बनाने हैं तो मैं सिंपली डीपी को और डीएम को, डिस्पर्स फेस को और डिस्पर्जन मीडियम को मिक्स करूँगी और मिक्स करके फिर अपना कोलॉइडल सॉल्यूशन बना लूँगी। लेकिन लायोफोबिक Colloids इतनी इजीली नहीं बनते, उसके लिए मुझे कुछ स्पेशल मेथड्स की रिक्वायर्ड होती है, कुछ केमिकल मेथड्स की रिक्वायर्ड होती है, कुछ फिजिकल मेथड्स की रिक्वायरमेंट होती है अगर मुझे उन कोलॉइडल कोलॉइडल सॉल्यूशन की प्रिपरेशन करनी है तो। अब कौन से ऐसे मेथड्स हैं जो रिक्वायर्ड होते हैं, बस उन्हीं के बारे में आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे, जिसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट मेथड आता है ब्रेडिक्स आर्क मेथड। कौन सा मेथड है? ब्रेडिक्स आर्क मेथड। नाम से ही पता लग रहा है आर्क मेथड, मतलब कोई आर्क प्रोवाइड करेंगे हम लोग बहुत हाई एनर्जी की, ठीक है। तो इन सब चीजों के बारे में आज की क्लास में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। चलेंगे उससे पहले एक बार क्विज के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो दो बहुत ही छोटे-छोटे सिंपल सिंपल से क्विज के क्वेश्चन आएँगे, जल्दी जल्दी आंसर कर देना, ठीक है। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये, at high concentration of soap in water soap behave as. अगर सोप की पानी में कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा हो जाए तो सोप कौन से टाइप के कोलॉइड की तरह बिहेव करते हैं? जल्दी से बताइए बच्चे क्या आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है आपके पास बच्चों कि which of the following is an example of absorption. इनमें से कौन सा एब्जॉर्प्शन का एग्जाम्पल है?
चलो बच्चों डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि जब सोप की वाटर में कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा होती है, तो मैंने बताया था कौन से टाइप के Colloids बनते हैं, माइसेल बनती है या फिर एसोसिएटेड Colloids की फॉर्मेशन हो जाती है। अगर याद हो मल्टी मॉलिक्यूलर, मैक्रो मॉलिक्यूलर सब पढ़ा था हम लोगों ने, एसोसिएटेड Colloids. मल्टी मॉलिक्यूलर जिसमें एक पार्टिकल कोलॉइड नहीं बनाएगा, वैसे ही अगर तुम hundreds of thousands of particle ले लो तो उनका साइज कोलॉइडल रेंज में आ जाता है और वो कोलॉइड की फॉर्मेशन कर लेते हैं। तो जब हम सोप को पानी में डालते हैं, थोड़ा सा सोप डालेंगे वो नॉर्मल रहता है, लेकिन जब बहुत ज़्यादा सोप या फिर डिटर्जेंट पानी में डालते हैं तो हाई कॉन्सेंट्रेशन पे उसके मॉलिक्यूल्स इकट्ठे हो जाते हैं और एसोसिएटेड Colloids की फॉर्मेशन करने लग जाते हैं, जिसकी वजह से माइसल बनती है, लादर बनता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है बच्चों, which of the following is an example of absorption. इनमें से कौन सा एब्जॉर्प्शन का एग्जाम्पल है? Water on silica gel. Silica gel क्या करता है? पानी को एब्जॉर्ब करता है, एब्जॉर्ब नहीं करता, एब्जॉर्ब करता है मॉइस्चर को, वाटर को। तो ये वाला आंसर इनकरेक्ट है। वाटर ऑन कैल्शियम क्लोराइड, हाँ ये पानी को एब्जॉर्ब करता है, तो करेक्ट आंसर है option number B. Hydrogen on finely divided nickel, ये भी गलत है, हाइड्रोजन भी तो निकल के सरफेस के ऊपर एब्जॉर्ब होता है, एब्जॉर्ब नहीं होता। ऑक्सीजन ऑन मेटल सरफेस, ये भी एड्सॉर्प्शन का एग्जाम्पल है, एब्जॉर्प्शन का एग्जाम्पल नहीं है। तो आंसर क्या हो जाएगा बेटा जी? Option number B, water on calcium chloride. जब पानी होता है तो वो कैल्शियम क्लोराइड उसको एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब नहीं करता। सिलिका एब्जॉर्ब करता है, calcium chloride C A C L two absorb करता है, याद करना, सिलिका एब्जॉर्ब करता है। ठीक है, चलो आगे चलते हैं हम लोग। आगे है मेरे पास नेक्स्ट Preparation of colloids. जैसे कि मैंने बोला काफी सारे मेथड्स हम लोगों को पढ़ने हैं, मतलब ऑलमोस्ट तीन या चार मेथड्स हैं जो हम लोगों को डिस्कस करने हैं। ठीक है, तो सबसे पहला मेथड यहाँ पे मैंने लिया है केमिकल मेथड। ठीक है, केमिकल मतलब मेथड मतलब कोई केमिकल रिएक्शन कराएँगे, जैसे ऑक्सीडेशन करा दी, रिडक्शन करा दी, हाइड्रोलिसिस करा दी, डबल डिकम्पोजिशन करा दी और उससे Colloids की प्रिपरेशन हो गई। ठीक है, हम लोग क्या करेंगे, कुछ ऐसा मतलब, अ, हम लोग क्या करेंगे, कोई केमिकल रिएक्शन कराएँगे। ठीक है, अब इसमें इस मेथड को पढ़ने से पहले एक और मेथड आता है आपके पास जिसका नाम है मैकेनिकल डिस्पर्जन मेथड। क्या नाम है? Mechanical dispersion method. एक बार थोड़ा सा उसके बारे में डिस्कस कर लेती हूँ, यहाँ पे मैंने लिखा नहीं है ऑलरेडी, बट आपको पता होना चाहिए कि मैकेनिकल डिस्पर्जन मेथड क्या है। ठीक है, मेथड का नाम है मैकेनिकल डिस्पर्जन मेथड्स, ठीक है, मैकेनिकल डिस्पर्जन मेथड्स। इसमें हम एक मशीन का यूज करते हैं और उस मशीन का नाम होता है बच्चों कोलॉइडल मिल। क्या होता है बेटा जी? कोलॉइडल मिल, ठीक है। कुछ इस तरीके की मशीन होती है, देखो कुछ इस तरीके की मशीन होती है। बेसिकली ये जो आपको बेल्ट सी दिख रही है ना, गोल गोल सी, ये एक बेल्ट है, ठीक है। कैसी बेल्ट है? ये एक रोटेटर बेल्ट है, रोटेटर बेल्ट, ठीक है। अब मुझे क्या बनाना है, अगर गोल्ड का मुझे कोलॉइडल सॉल्यूशन बनाना है, गोल्ड सॉल बनाना है, तो मेरे पास गोल्ड के बड़े बड़े पार्टिकल्स हैं, मुझे उसका कोलॉइडल सॉल्यूशन बनाना है। मैं क्या करूंगी, इस कोलॉइडल मिल का यूज करूंगी, ठीक है। अपने गोल्ड के बड़े बड़े पार्टिकल्स को मैं इस रोटेटर मिल के बीच में रख दूंगी, ठीक है। रोटेटर मिल के, ये तो घरों में भी बहुत ज्यादा ऐसे ग्राइंडर सा यूज होता है ना, जो हाथों से ऐसे ग्राइंड करते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स में उसको डिवाइड करते हैं, बस उसी तरीके का कुछ समझ लो। अगर मुझे गोल्ड सोल बनाना है, गोल्ड के पार्टिकल्स बनाने हैं, तो मैं क्या करूंगी, इस कोलॉइडल मिल का यूज करूंगी और बीच में गोल्ड के पार्टिकल्स रख दूंगी, है ना। अब इस रोटेटर बेल्ट को ऑन किया, ठीक है, रोटेटर बेल्ट को ऑन किया, और ये मेटल की एक डिस्क होती है, ये जो है ना, ये पूरी की पूरी, ठीक है, ये एक मेटल की डिस्क होती है, सॉरी रोटेटर बेल्ट ये होता है और मेटल की डिस्क ये होती है, ठीक है। ये क्या है, एक मेटल की डिस्क है, मेटल की डिस्क के बीच में ऐसे डिस्क है, डिस्क के बीच में मैंने गोल्ड के पार्टिकल्स रख दिए। अब रोटेटर बेल्ट चलेगी, ये पूरा का पूरा घूमेगा, ऐसे पूरा का पूरा घूमेगा। होगा क्या, जो बड़े बड़े गोल्ड के पार्टिकल्स हैं वो बिल्कुल छोटे छोटे पार्टिकल्स में क्रश हो जाएंगे, मतलब टूट जाएंगे। जो बड़े बड़े गोल्ड के पार्टिकल्स हैं वो छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट जाएंगे, है ना। तो छोटे छोटे पार्टिकल्स बन गए। अब छोटे छोटे पार्टिकल्स में टूट गए, बहुत ही छोटे छोटे गोल्ड के पार्टिकल्स मिल गए। उसके बाद अगर इन छोटे छोटे पार्टिकल्स को हम वाटर ले और वाटर के अंदर सिंपली डिस्पर्स कर दे, तो डिस्पर्स करके जो सॉल्यूशन बनेगा वही हमारा कोलॉइडल सॉल्यूशन होगा। बस इतनी सिंपल सी बात है। मतलब हमने क्या किया, मैकेनिकली रोटेटर बेल्ट के थ्रू मेटल डिस्क के बीच में गोल्ड के पार्टिकल्स रखे, उसको घुमाया, मेटल डिस्क के पार्टिकल्स छोटे छोटे पार्टिकल्स में कन्वर्ट हो गए और उसको फिर डिस्पर्स कर दिया, फेंक दिया किसमें, पानी के अंदर। तो ऐसे फेंका और सारे के सारे गोल्ड पार्टिकल्स पानी में चले गए और गोल्ड सॉल की फॉर्मेशन हो गई, या फिर गोल्ड जो है वो कोलॉइड बना दिया उसने, है ना। सिंपली हुआ क्या, गोल्ड, गोल्ड सोल की फॉर्मेशन हो गई। बस इतना ही होता है मैकेनिकल डिस्पर्जन मेथड में। थोड़ी सी नॉलेज देना चाहती थी मैं एक्स्ट्रा, इसलिए मैंने आप लोगों को बताया। एनसीईआरटी में आपके पास ये मेथड गिवन नहीं है, ठीक है। अब देखो अगला मेथड है केमिकल मेथड। अगला मेथड क्या है, केमिकल मेथड, यानी कि कोई केमिकल रिएक्शन करा रहे हैं।
कई टाइप की केमिकल रिएक्शन करा के हम क्या कर सकते हैं, कोलॉइडल सॉल्यूशन प्रिपेयर कर सकते हैं। जैसे ऑक्सीडेशन कराई, रिडक्शन कराई, उसके साथ साथ डबल डिकम्पोजिशन कराई, हाइड्रोलिसिस कराई, है ना। तो होता क्या है, जैसे मैंने रिएक्शन कराई तो मेरे पास सोल बन गया, सोल बन गया, बस वही तो मुझे चाहिए था। जैसे कि सपोज मुझे आर्सेनिक के सल्फाइड, मेटल सल्फाइड्स का सोल चाहिए, तो मैं क्या करूंगी, मैं उसका ऑक्साइड लूंगी, मैं उसकी रिएक्शन H2S के साथ कराऊंगी, डबल डिकम्पोजिशन हो जाएगी और बन जाएगा सल्फाइड और साथ में वाटर अलग निकल जाएगा। ऑक्साइड लूंगी, ऑक्साइड की रिएक्शन H2S के साथ कराऊंगी, डबल डिकम्पोजिशन। अभी देखने में बहुत खतरनाक सी रिएक्शन लग रही होगी, खतरनाक नहीं है, बहुत आसान है। केमिकल मेथड्स में देखो चार ही तरीके की रिएक्शन है। पहली है बच्चों डबल डिकम्पोजिशन, दूसरी है reduction, oxidation and hydrolysis. Double decomposition से हम लोग मेटल के सल्फाइड्स प्रिपेयर करते हैं। डबल डिकम्पोजिशन से हम लोग मेटल के सल्फाइड्स प्रिपेयर करते हैं। तो A S two O three H two S के साथ रिएक्ट करेगा और A S two S three यानी कि मेटल सल्फाइड बनाएगा और साथ में वाटर की फॉर्मेशन हो जाएगी, साथ में वाटर की फॉर्मेशन हो जाएगी। क्लियर है? सिमिलरली H2S की अगर मैं ऑक्सीडेशन करूं तो वो सल्फर सोल के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। H2S की अगर मैं ऑक्सीडेशन करूं तो वो सल्फर सोल के अंदर कन्वर्ट हो सकता है। उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, SO2 डालना पड़ेगा। मुझे क्या करना पड़ेगा, SO2 डालना पड़ेगा, है ना। तो H2S की ऑक्सीडेशन हुई, वो कन्वर्ट हो गया सल्फर सोल में। सिमिलरली AuCl3 जिसमें गोल्ड प्लस थ्री फॉर्म में प्रेजेंट है, उस प्लस थ्री को मैं रिड्यूस करके जीरो में लेके जाऊं और Au plus three को Au में कन्वर्ट करूं, कैसे? रिडक्शन करके। उस रिडक्शन के प्रोसेस से भी हम लोग क्या कर सकते हैं, अपना गोल्ड सॉल्ट प्रिपेयर कर सकते हैं। अब रिडक्शन करानी तो कोई रिड्यूसिंग एजेंट होना चाहिए, है ना। तो हमने यूज किया यहाँ पे HCHO, जो खुद तो ऑक्सीडाइज हो गया HCOOH में, और Au plus three को रिड्यूस कर दिया किसमें, Au के अंदर, और हमें गोल्ड सॉल मिल गया, हमें गोल्ड सॉल मिल गया, है ना। सिमिलरली अगर मेरे पास FeCl3 है, उसके अंदर मैं पानी डालूं तो मेरे पास FeOH3 बन जाता है। क्या बन जाता है, मतलब इसकी हाइड्रोलिसिस करी तो Cl की जगह क्या लग जाएगा, OH लग जाएगा और बन जाएगा FeOH3। अब बच्चों ये डायरेक्टली सॉल्व नहीं बनता, पहले इसका प्रेसिपिटेट बनता है, फिर उस प्रेसिपिटेट से हम लोग सोल की फॉर्मेशन करते हैं। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि मैम प्रेसिपिटेट से सोल की फॉर्मेशन कैसे करेंगे, या फिर प्रेसिपिटेट से, प्रेसिपिटेट तो सारा का सारा नीचे बैठ जाता है, सॉल्यूशन के अंदर प्रेसिपिटेट तो सारा का सारा नीचे बैठ जाता है, उससे कोलॉइड कैसे बनाए? तो अभी वो भी सीखेंगे, चिंता मत करो। अभी के लिए बस इतना याद रखो कि जब फेरिक क्लोराइड की हाइड्रोलिसिस करते हैं तो FeOH whole thrice ferric hydroxide बन जाता है, और ये जो फेरिक हाइड्रोक्साइड बना ये पहले प्रेसिपिटेट की फॉर्म में बनता है एंड then उससे कोलॉइड की फॉर्मेशन हो जाती है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि प्रेसिपिटेट से कोलॉइड कैसे बना, उसके लिए एक और मेथड आता है हमारे पास जिसका नाम होता है पेप्टाइजेशन। वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे अभी ही थोड़ी देर में, वेट करो, ठीक है। अभी के लिए बस इतना याद करो कि केमिकली अगर मुझे Colloids बनाने हैं तो मैं चार टाइप की रिएक्शंस कर सकती हूँ, double decomposition, oxidation, reduction and hydrolysis. Double decomposition किसके लिए करते हैं? मेटल सल्फाइड्स के लिए। ऑक्साइड्स लेते हैं, उनमें H2S ऐड कराते हैं और सल्फाइड्स बन जाते हैं। H2S की अगर ऑक्सीडेशन करें तो सल्फर सोल बन जाता है, कोई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट ले लेंगे, है ना। FeCl3, FeCl3 की हाइड्रोलिसिस करें तो फेरिक हाइड्रोक्साइड बनेगा, जो कि, जो कि क्या होगा, एक प्रेसिपिटेट होगा, फिर उस प्रेसिपिटेट से हम लोग कोलॉइड बनाते हैं। या फिर गोल्ड AuCl3 की रिडक्शन से हम लोग क्या बनाते हैं, Au बनाते हैं। रिड्यूसिंग एजेंट यूज करते हैं HCHO, जो खुद तो ऑक्सीडाइज हो जाता है HCOOH में और खुद तो और AuCl3 को यानी कि Au plus three को रिड्यूस कर देता है, ठीक है। तो बस यही चार केमिकल रिएक्शंस आपको याद रखनी है। अगर वो आपसे पूछ ले दो नंबर के क्वेश्चन में कि how colloids are prepared, prepared by chemical methods, तो कुछ भी नहीं करना, बस यही चार रिएक्शन लिख के आनी है। आई होप आप लोगों के दिमाग में तो बैठ ही गई होगी, है ना। क्रैम नहीं करना, इसको समझो, बस इतना याद रखो चार टाइप की रिएक्शंस होती है, किसकी रिडक्शन करते हैं, किसकी ऑक्सीडेशन करते हैं, सारी रिएक्शंस अपने आप दिमाग में बैठ ही जाएगी, सारी की सारी रिएक्शन अपने आप दिमाग में बैठ ही जाएगी। बहुत ही सिंपल सी बात है, ठीक है। चलो, तो ये तो था पहला मेथड। अब अगला मेथड आता है क्या, इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन और ब्रेडिक्स आर्क मेथड।
इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन और ब्रेडिक्स आर्क मेथड। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, तीन मार्क्स का सीधे सीधे आता है, एक्सप्लेन ब्रेडिक्स आर्क और इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड। या फिर जेई में बहुत बारी क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि ब्रेडिक्स आर्क मेथड हम कौन से मेटल के लिए यूज करते हैं, कि ब्रेडिक्स आर्क मेथड हम कौन से मेटल के लिए यूज करते हैं, तो याद रखना ये हम लोग गोल्ड, प्लैटिनम और सिल्वर के लिए, जितने भी हमारे हैवी मेटल्स होते हैं लाइक गोल्ड, प्लैटिनम, सिल्वर, इनके लिए हम लोग ब्रेडिक्स आर्क मेथड का यूज करते हैं। आपको बहुत सारे ऑप्शन, चार ऑप्शंस दे देगा, बोलेगा गोल्ड, सोडियम, मैग्नीशियम या फिर कोई और मेटल दे देगा उठा के, रुबिडियम दे दिया, बोलेगा बताओ which of the following metal, which of the following metal is, which of the following metal is used to prepare by Bredick's arc method. किसका colloidal solution Bredick's arc method से बनाया जाता है? तो गोल्ड का, सिल्वर का, प्लैटिनम का। दिमाग में बिठा लो, बहुत बारी क्वेश्चन आता है। अब क्योंकि आपको पता है आपका most of the paper MCQ ही है, तो हो सकता है ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाए, है ना। चलो बहुत बढ़िया। अब देखो अब होता क्या है इस मेथड में, पहले वो समझते हैं। आपको ये फिगर दिख रही है, ठीक है। देखो हम लोग क्या करते हैं, ब्रेडिक्स आर्क मेथड, एक high electric discharge electric arc pass करते हैं, ठीक है। हाई इलेक्ट्रिक आर्क हम लोग पास करते हैं। एक सॉल्यूशन लिया मैंने, ठीक है, मैंने क्या किया, इलेक्ट्रिक आर्क पास किया, ठीक है। जैसे सपोज करो मुझे गोल्ड का कोलॉइडल सॉल्यूशन बनाना था, तो मैंने नीचे क्या कर लिया, यहाँ पे थोड़ा सा गोल्ड ले लिया, थोड़ा सा गोल्ड ले लिया, ठीक है। दो इलेक्ट्रोड्स को मैंने वहां पे डाला, ठीक है, और हाई इलेक्ट्रिक आर्क पास करी, मतलब हाई वोल्टेज की इलेक्ट्रिक आर्क पास करी मैंने, ठीक है। तो मैंने क्या किया, ये जो इलेक्ट्रोड्स थी, ये इलेक्ट्रोड्स क्या करेगी, इलेक्ट्रिक आर्क जनरेट करेगी, ठीक है। अब जब ये इलेक्ट्रिक आर्क जनरेट करेगी तो इस इलेक्ट्रिक आर्क से हीट बहुत ज्यादा रिलीज होती है, और इतनी ज्यादा रिलीज होती है कि बीच में ये जो सॉलिड गोल्ड पड़ा हुआ था ये डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाएगा किसमें, वेपर्स में। ये जो सॉलिड गोल्ड पड़ा हुआ था ना, ये जो सॉलिड गोल्ड पड़ा हुआ था, या इसके अंदर मैंने क्या किया, इलेक्ट्रिक, दो इलेक्ट्रोड्स लगाई, आर्क पास कराई और उससे हीट रिलीज हुई, और हीट इतनी ज्यादा रिलीज हुई कि सॉलिड गोल्ड डायरेक्टली वेपर्स में कन्वर्ट हो गया, ऐसे फूटेगा ये और सारे के सारे वेपर्स हमारे ऊपर आ जाएंगे, सारे के सारे वेपर्स हमारे ऊपर आ जाएंगे, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, अब देखो पहले क्या हुआ, डिस्पर्जन हुआ, सॉलिड पूरा डिस्पर्ज हो गया in the form of vapours.
ठीक है, in the form of vapours. अब यही वेपर्स वापस से कंडेंस करते हैं और कंडेंस होके पानी में चले जाएंगे, कंडेंस होके पानी में चले जाएंगे, और अगर गोल्ड के पार्टिकल्स कंडेंस होके पानी में चले गए, बन गया गोल्ड सोल। सिंपल सी बात थी, है ना, बन गया क्या, गोल्ड सोल। बहुत ही सिंपल सी बात है, ठीक है। तो बेसिकली हम इसमें कर क्या रहे हैं, हम इसके अंदर, हम इसके अंदर एक सॉलिड गोल्ड ले रहे हैं, दोनों इलेक्ट्रोड से कनेक्ट कर रहे हैं। इलेक्ट्रोड्स क्या कर रही है, इलेक्ट्रिक आर्क जनरेट कर रही है, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा हीट रिलीज हो रही है। और इतनी ज्यादा हीट रिलीज हुई कि मेटल जो था, जो हमारा सॉलिड गोल्ड था, वो डायरेक्टली वेपर्स में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। और फिर ये वेपर्स जब वापस कंडेंस हुए तो कंडेंस होने के बाद ये पानी में चले गए, और पानी में जाने के बाद, पानी में जाने के बाद ये फिर से गोल्ड सोल के अंदर कन्वर्ट हो गए। यानी कि इस मेथड में दो चीजें हो रही है, सबसे पहला हो रहा है डिस्पर्जन और दूसरा हो रहा है कंडेंसेशन। सबसे पहला हो रहा है बच्चे डिस्पर्जन, दूसरा हो रहा है कंडेंसेशन। सिंपल सी बात है, है ना। पहला क्या हो रहा है बेटा जी, डिस्पर्जन, और दूसरे बाद क्या हो रही है, कंडेंसेशन। वो वापस पानी में चले गए, वापस पानी में जाने के बाद हमारा गोल्ड सोल बन गया। बस इतना सा ही होता है किसमें, ब्रेडिक्स आर्क मेथड में। याद रखना इसमें दोनों चीजें होती है, डिस्पर्जन भी और कंडेंसेशन भी, ठीक है। और हमेशा ये हैवी मेटल के सॉल्ट्स जैसे कि गोल्ड, प्लैटिनम, सिल्वर को बनाने में काम आते हैं। देखो, this process involve dispersion as well as condensation, समझ में आ गया होगा। Colloidal salts of metal such as gold, silver, platinum, etcetera can be prepared. And in this method, electric arc is struck between the electrodes of metal immersed in the dispersion medium. The intense heat produced vaporizes the metal, which then condenses to form particles of colloidal size. जो मैंने बोला सारी वही बातें यहाँ पे लिखी हुई है, ठीक है। बहुत ही सिंपल है। तीन नंबर का सीधा सीधा क्वेश्चन आता है, एक्सप्लेन ब्रेडिक्स आर्क मेथड और explain electrical disintegration method. Explain Bredig arc method और इलेक्ट्रिकल डिसइंटीग्रेशन मेथड। तो सिंपली बस इतना फिगर बनाना और इतना एक्सप्लेन कराना, तीन नंबर आपके कहीं भी नहीं गए, ठीक है। चलो अब डिस्कस करते हैं। देखो दो मेथड हो गए, पहला है केमिकल मेथड, दूसरा ब्रेडिक्स आर्क मेथड। अब एक बार फिर से क्विज के क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। तो बहुत ही सिंपल सिंपल से दो क्वेश्चन आएंगे फिर से आपकी स्क्रीन पे, जल्दी जल्दी आंसर कर देना। चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये, When a liquid is dispersed in a gas dispersion medium, the colloidal system is, जब लिक्विड और गैस में डिस्पर्स होता है, यानी कि dispersed phase liquid, dispersion medium gas, तो उससे क्या बनता है बताओ जल्दी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों आपके पास, Which one is an example of multi molecular colloid system? इनमें से कौन सा मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड का एग्जाम्पल है? चलो डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन था कि जब लिक्विड डिस्पर्स होता है गैस में तो कोलॉइडल सिस्टम क्या होता है? कोलॉइडल सिस्टम होता है हमारा एरोजोल। आंसर क्या आ गया? Option number A. अगला क्वेश्चन था which one is an example of multi molecular colloidal system? तो मल्टी मॉलिक्यूलर कौन सा होता है? सल्फर, सल्फर और गोल्ड, उन दोनों से ही तो बनता ना हंड्रेड सल्फर पार्टिकल, बहुत सारे गोल्ड के पार्टिकल्स जब हम लोग लेते हैं और इकट्ठे हो जाते हैं, पानी में डिस्पर्स करते हैं, तो उससे मल्टी मॉलिक्यूलर कोलॉइड बनता है। सोप से एसोसिएटेड प्रोटीन, गम, इन सबसे हमारे बनते हैं मैक्रो मॉलिक्यूलर। तो आंसर आ जाएगा गोल्ड डिस्पर्स्ड इन वाटर, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला पार्ट है या फिर अगला मेथड ऑफ प्रिपरेशन है पेप्टाइजेशन। अब ये पेप्टाइजेशन नाम की चीज क्या है, हम लोगों को ये समझना है। तो देखो पेप्टाइजेशन में हम लोग, जैसे कि मैंने बताया था, FeCl3 की हाइड्रोलिसिस करी, FeOH whole thrice बन गया। ध्यान से सुनना क्योंकि आगे ये कोगुलेशन वगैरह इन सब में फिर से आएगा ये कॉन्सेप्ट, तो ये कॉन्सेप्ट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो देखो अगर मेरे पास FeCl3 था, उसकी मैंने हाइड्रोलिसिस करी थी तो बना था FeOH whole thrice, ferric hydroxide. अब मैंने एक लाइन बोली थी, मैंने आप लोगों को ये बोला था कि पहले प्रेसिपिटेट बनता है और फिर उससे कोलॉइड बनता है। तो बेसिकली इसी को बोलते हैं हम लोग क्या, पेप्टाइजेशन। यानी कि पेप्टाइजेशन क्या है कि conversion of, conversion of freshly prepared precipitate, freshly prepared precipitate into colloidal solution, into colloidal solution, यानी कि फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट का कोलॉइडल सॉल्यूशन में बनना, जो अभी अभी बनी हो, नहीं नहीं ऐसा नहीं कि पंद्रह साल पुरानी कोई प्रेसिपिटेट ले रहे हो उससे कोलॉइड बनाना चाहोगे, नहीं बनेगा, ठीक है। तो जब प्रेसिपिटेट को हम कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट करते हैं तो उससे जो सॉल्यूशन बनता है, मतलब उस उस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, पेप्टा, पेप्टाइजेशन बोलते हैं। जैसे देखो अब प्रेसिपिटेशन में क्या होता है, सारे के सारे पार्टिकल जैसे नीचे बैठे होते हैं और हमारा पानी ऊपर होता है, लेकिन कोलॉइडल के अंदर पार्टिकल कभी भी सेटल नहीं होते, वो ऐसे घूमते रहते हैं, घूमते रहते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन ये आएगा दिमाग के कि मैम बनेगा कैसे, एक प्रेसिपिटेट से कोलॉइडल कैसे बनाए, है ना, कैसे बनाए, और एक परमानेंट कोलॉइडल सॉल्यूशन बनाना है तो कुछ तो ऐसा करना पड़ेगा, है ना। तो देखो अगर मैं AgNO3 के अंदर, सिल्वर नाइट्रेट के अंदर KI डालूं तो बन जाएगा AgI और साथ में KNO3। क्या बन जाएगा, AgI और साथ में बन जाएगा KNO3। Silver nitrate के अंदर KI डालूंगी तो AgI का प्रेसिपिटेट बन जाएगा, ठीक है, क्या बन जाएगा, प्रेसिपिटेट। अब मुझे इस प्रेसिपिटेट को कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट करना है, तो देखो अब कोलॉइडल सॉल्यूशन में प्रेसिपिटेट को कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट करने के लिए मैं कोई इलेक्ट्रोलाइट डालती हूं, ठीक है। जैसे कि मुझे AgI को कन्वर्ट करना है, प्रेसिपिटेट को कन्वर्ट करना है किसमें, कोलॉइडल सॉल्यूशन में, तो मैं उसके लिए क्या करूंगी, इलेक्ट्रोलाइट डालूंगी। और जैसे मेरे पास AgI था उसके अंदर मैंने इलेक्ट्रोलाइट डाला और इलेक्ट्रोलाइट डाला और शेक किया तो मेरे पास क्या बन गया, कोलॉइडल सॉल्यूशन आ गया, ठीक है। क्या आ गया बच्चों, कोलॉइडल सॉल्यूशन आ गया। सिंपल सी बात है ना, इलेक्ट्रोलाइट डाला, उसको शेक किया। अब ये जो इलेक्ट्रोलाइट है इसने ऐसा क्या किया कि वो प्रेसिपिटेट से कोलॉइड बन गया, है ना। और बच्चों एक बात याद रखना, इस इलेक्ट्रोलाइट को, इस इलेक्ट्रोलाइट को हम लोग बोलते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट। क्या बोलते हैं, पेप्टाइजिंग एजेंट बोलते हैं। इलेक्ट्रोलाइट को बोलते हैं पेप्टाइजिंग एजेंट, जो एक प्रेसिपिटेट को कन्वर्ट कर रहा है किसमें, इलेक्ट्रोलाइट में। पेप्टाइजेशन के लिए हमेशा हमें एक इलेक्ट्रोलाइट की जरूरत पड़ेगी और वो इलेक्ट्रोलाइट कहलाता है क्या, पेप्टाइजिंग एजेंट, ठीक है। अब एक चीज याद रखना, ये जो इलेक्ट्रोलाइट है ना, इसमें प्रेसिपिटेट के जैसा एक कॉमन आयन होना चाहिए।
इसमें प्रेसिपिटेट के जैसा, मतलब कि प्रेसिपिटेट में क्या है, Ag plus और I माइनस। इलेक्ट्रोलाइट में या तो Ag प्लस होना चाहिए या तो I माइनस होना चाहिए, एक कॉमन आयन होना ही चाहिए, ठीक है। जैसे कि देखो फॉर एग्जाम्पल मैंने अब जो इलेक्ट्रोलाइट डाला वो इलेक्ट्रोलाइट है Ki, AgI में मैंने क्या डाला, Ki डाला, ठीक है। जो इलेक्ट्रोलाइट है, इलेक्ट्रोलाइट में मैंने क्या डाला, Ki। आप बोलोगे मैम Ki तो पहले भी डाला था, कोई बात, कोई बात नहीं, पहले तो प्रेसिपिटेट बना होगा, अब मैं Ki एक्सेस में डाल रही हूं, अब मैं Ki क्या कर रही हूं, एक्सेस में डाल रही हूं, और एक्सेस में डालूंगी तो होगा क्या, उसको शेक करूंगी तो कोलॉइडल सॉल्यूशन की फॉर्मेशन हो जाएगी। डाउट अभी भी क्लियर नहीं हुआ कि ऐसा क्यों होगा, ऐसा क्या कर दिया Ki ने। तो देखो मेरे पास क्या थे, प्रेसिपिटेट, जैसे एक, एक पार्टिकल है AgI का, अब मैंने एक्सेस में Ki डाल दिया तो Ki के अंदर एक कॉमन आयन होना चाहिए, या तो Ag प्लस होना चाहिए या फिर I माइनस होना चाहिए। तो मैंने Ki ले लिया, ठीक है। अब ये Ki में से I माइनस क्या करेगा, इसको इस तरीके से घेर लेंगे, I माइनस के पार्टिकल्स इसको इस तरीके से घेर लेंगे। ये एक पार्टिकल है, ऐसे ही बच्चों दूसरा पार्टिकल होगा AgI का, यहाँ पे I माइनस होंगे, यहाँ पे I माइनस होंगे, यहाँ पे I माइनस होंगे, ऐसे भी I माइनस, बहुत सारे I माइनस इसके चारों ओर होंगे। अब ये एक पार्टिकल, ये दूसरा पार्टिकल, ऐसे ही तीसरा पार्टिकल होगा, फोर्थ पार्टिकल होगा, फिफ्थ पार्टिकल होगा। अब प्रेसिपिटेट कब बनता है, जब सारे के सारे पार्टिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं। प्रेसिपिटेट कब बनता है, जब सारे के सारे पार्टिकल्स इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन एक बात बताओ, अब क्या ये इकट्ठे हो पाएंगे क्या? क्या ये दोनों पास पास आ पाएंगे क्या? इसके ऊपर भी पूरा नेगेटिव चार्ज है, इसके ऊपर भी पूरा नेगेटिव चार्ज है, एक नेगेटिव दूसरे नेगेटिव के पास आ सकता है क्या? नहीं आ सकता, वो पहले ही रिपेल करके दूर भाग जाएंगे, वो पहले ही रिपेल करके दूर भाग जाएंगे, सिंपल सी बात है, है ना। तो देखो हुआ क्या, उस इलेक्ट्रोलाइट ने जिसके पास कॉमन आया था, कॉमन आयन ने क्या किया, यहाँ पे AgI के चारों ओर कॉमन आयन क्या कर लिया, एक डबल लेयर बना के बैठ गया, ठीक है, एक और लेयर बना के बैठ गया, उसको ये इस कॉमन आयन को एब्जॉर्ब करके बैठ गया। तो हर पार्टिकल के ऊपर अब कॉमन आयन एक्स्ट्रा लगा हुआ है, एक पार्टिकल ये, दूसरा पार्टिकल ये, इधर पास आना चाहेंगे नहीं आ पाएंगे। पहले इनके ऊपर कोई एब्जॉर्प्शन नहीं हुई थी कॉमन आयन की, पार्टिकल पास पास आ रहे थे सारे के सारे और इकट्ठे होके नीचे बैठ के प्रेसिपिटेट बना रहे थे। अब जब ये पास ही नहीं आ पाएंगे तो क्या इनसे प्रेसिपिटेट बन पाएगा क्या? नहीं बन सकता, है ना। सारे पार्टिकल अलग-अलग रहेंगे, एक पार्टिकल इधर तो दूसरा इधर, तीसरा इधर, फोर्थ इधर, फिफ्थ इधर, इस तरीके से। और अगर अलग-अलग रहेंगे तो अब वो प्रेसिपिटेट से कोलोइडल सॉल्यूशन बना चुके हैं।
अब वो प्रेसिपिटेट से कोलॉइडल सॉल्यूशन बना चुके हैं। बस इतनी सी बात है जो आपको समझनी थी। क्या कि अगर एक प्रेसिपिटेट को कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट करना है तो हमें क्या करना पड़ेगा, एक इलेक्ट्रोलाइट डालनी पड़ेगी, और इलेक्ट्रोलाइट ऐसी डालनी पड़ेगी जिसके पास क्या हो, कॉमन आयन हो। वो कॉमन आयन हमारे प्रेसिपिटेट के सरफेस पे एड्सॉर्ब हो जाएगा और एड्सॉर्ब होने के बाद फिर पार्टिकल्स के ऊपर चार्ज आ जाएगा, सेम चार्ज आएगा, एक दूसरे को रिपेल करेंगे पार्टिकल्स, और पार्टिकल्स अगर पास पास नहीं आएँगे तो उनकी प्रेसिपिटेशन नहीं होगी और वो किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे, कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो जाएँगे। किसमें कन्वर्ट हो जाएँगे बेटा जी, कोलॉइडल सॉल्यूशन में कन्वर्ट हो जाएँगे। और इस इलेक्ट्रोलाइट को क्या बोला जाता है, पेप्टाइजिंग एजेंट। इस तरीके से जो हमारे पास पहले फेरिक हाइड्रोक्साइड की प्रेसिपिटेट बनी थी, उस प्रेसिपिटेट को हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं किसमें, कोलॉइडल सॉल्यूशन में। किसमें कन्वर्ट कर सकते हैं, कोलॉइडल सॉल्यूशन में। आइए जरा देखते हैं। अब देखो, पेप्टाइजेशन में भी defined as process of converting a precipitate into colloidal sol by shaking it with dispersion medium in the presence of small amount of electrolyte. Electrolyte नहीं डाली ना अगर, तो प्रेसिपिटेशन नहीं होगा बेटा। प्रेसिपिटेशन के लिए इलेक्ट्रोलाइट, सॉरी, कोलॉइडल फॉर्म नहीं होगा। अगर प्रेसिपिटेट से कोलॉइड बोलना है, ये डालनी ही पड़ेगी। और इलेक्ट्रोलाइट जो इस पर्पस के लिए यूज की जा रही है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, पेप्टाइजिंग एजेंट। और हमेशा एक फ्रेशली प्रिपेयर्ड प्रेसिपिटेट लेना है, कोई पुराना दस पंद्रह साल पुराना नहीं लेना, इवन दो दिन पुराना भी नहीं लेना, ठीक है। हमें उसी टाइम पे जो प्रेसिपिटेट मिला उसी का यूज करो और उससे फिर कोलॉइडल सॉल्यूशन की कन्वर्जन कर दो। During the peptization, the precipitate adsorb one of the ions of electrolyte. This causes development of positive or negative charge on precipitate. इसकी वजह से पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज आ रहा था ना, which ultimately break up into small particles of size of colloid. बस इतना, ठीक है। और आगे का हम लोग आगे की पढ़ेंगे, जब हम लोग चार्ज वगैरह पढ़ेंगे, फिर से आएगा ये टॉपिक पेप्टाइजेशन का, ठीक है। वहां पे फिर से हम लोग पढ़ेंगे हार्डी स्कूल्स रूल, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन नंबर का पेपर में आता है, वो सारी चीजें हम लोग फिर से पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखे तीन मेथड्स मेनली कि हम एक प्रेसिपिटेट को कोलॉइड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, प्रेसिपिटेट को कोलॉइड में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं, ये सारी चीजें हम लोगों ने देखी।
अब आगे आता है मेरे पास प्यूरिफिकेशन ऑफ कोलॉइडल सॉल्यूशंस। क्या आता है कि कोलॉइडल सॉल्यूशन, अब देखो जो कोलॉइडल सॉल्यूशन बचे उसमें क्या होती है, इलेक्ट्रोलाइट भी होती है, उसमें हमारी इंप्योरिटीज भी होती है। अगला काम है उनको प्यूरिफाई करना। कैसे उनको हम प्यूरिफाई कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहला मेथड आता है डायलिसिस। शायद पढ़ा होगा इसके बारे में, ठीक है। सबसे पहला मेथड आता है डायलिसिस, फिर आता है इलेक्ट्रोडायलिसिस, और उसके बाद बहुत सारे मेथड्स आते हैं ऐसे जिससे हम Colloids को प्यूरिफाई करते हैं, ठीक है। तो एक बार डायलिसिस के बारे में पढ़ लेते हैं, ठीक है। डायलिसिस के अंदर हम लोग क्या करते हैं, कोलॉइडल सॉल्यूशन में अगर कोई इंप्योरिटी हो तो उसको रिमूव करते हैं, जो कि डिसॉल्व्ड इंप्योरिटी है, जो कि डिसॉल्व्ड इंप्योरिटी है उसको रिमूव करते हैं। और एक फिनोमिना होता है जिसका नाम है डिफ्यूजन। बचपन में पढ़ा होगा डिफ्यूजन के बारे में, इलेवेंथ क्लास में भी वन पढ़ा होगा डिफ्यूजन के बारे में। एक एग्जाम्पल पढ़ा होगा शायद नाइन्थ क्लास में कि रूम के कॉर्नर पे अगर बत्ती जलाते हैं तो वो पूरी रूम में स्मेल क्यों आ जाती है, उसकी फ्रेग्रेंस क्यों आ जाती है, क्योंकि गैस पार्टिकल्स डिफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए। बस डिफ्यूजन का ही, लेकिन इन्होंने गैस का डिफ्यूजन नहीं लिया, ठीक है, इन्होंने डिफ्यूजन की ही एप्लीकेशन ली और उससे किसी डिसॉल्व सब्सटेंस को अगर कोलोइडल सॉल्यूशन में से रिमूव करना है तो उसको कैसे रिमूव करेंगे, उसके थ्रू कोलोइडल सॉल्यूशन को कैसे प्योरीफाई करना है उसके बारे में बताया है, ठीक है, है ना, उसके बारे में इसने बताया है। अब हम लोग क्या करते हैं डायलिसिस के अंदर, हम लोग अपना कोलोइडल सॉल्यूशन लेते हैं और एक डायलिसिस मेम्ब्रेन लेते हैं। क्या लेते हैं, एक डायलिसिस मेम्ब्रेन लेते हैं। इधर हम लोग प्योर वाटर लेते हैं, ठीक है, और अंदर इसके अंदर ना सोल पार्टिकल्स पड़े हैं, मतलब कि कोलोइडल पार्टिकल्स पड़े हुए हैं, ठीक है। अब मुझे उसको प्योरीफाई करना है, कैसे प्योरीफाई करेंगे, वो अपने आप ही मूव करने लग जाएँगे, मतलब जो हमारी, जो हमारी डिसॉल्व सब्सटेंसेस होते हैं, जो भी कोलोइडल सॉल्यूशन के अंदर दूसरे पार्टिकल्स होते हैं, वो मूव करने लग जाते हैं थ्रू दिस डायलिसिस मेम्ब्रेन। कैसे मूव करते हैं देखो, since particles in a true solution can pass through animal membrane और पार्कमेंट पेपर और सेलोफेन शीट, मतलब कि अगर एक ट्रू सॉल्यूशन है उसमें पार्टिकल बहुत छोटे-छोटे होते हैं, मेम्ब्रेन से पास कर जाते हैं, ठीक है, लेकिन कोलॉइडल पार्टिकल्स मूव नहीं कर पाते, ठीक है, तो इसलिए इसी मेम्ब्रेन को डायलिसिस के लिए यूज किया गया, ठीक है। और ये जो पूरा अपैरेटस है इसको बोला गया क्या, डायलाइजर। क्या बोला गया, डायलाइजर। हमने क्या किया यहाँ पे, हमने क्या किया यहाँ पे एक ये डायलाइजर लिया, इसके अंदर हमने क्या किया, कोलॉइडल सॉल्यूशन रखा, ठीक है। A bag of suitable membrane containing the colloidal solution is suspended in a vessel through which fresh water is continuously flowing. मतलब कि इसके अंदर से ना फ्रेश वाटर कंटिन्यूअसली फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो होगा क्या कि जो मॉलिक्यूल्स और आयंस है वो तो डिफ्यूज कर जाएँगे वाटर से, लेकिन प्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन हमारा एज इट इज रह जाएगा, है ना। देखो ये मेम्ब्रेन ली, ये मेम्ब्रेन ली, इस मेम्ब्रेन से जो डिसॉल्व्ड मॉलिक्यूल्स आए ना वो सब निकल जाएँगे, लेकिन कोलॉइडल पार्टिकल मूव नहीं कर पाएँगे, और प्योर कोलॉइडल सॉल्यूशन तो अंदर ही रह जाएगा ना, बाकी सारे तो चले गए, बह गए पानी के साथ, तो उसी तरीके से हमारे कोलॉइडल सॉल्यूशंस की हो जाती है क्या, प्योरिफिकेशन। ठीक है, एक बार इसको कल फिर से डिस्कस करूंगी, दोबारा और डिटेल में समझेंगे डायलिसिस, इलेक्ट्रोडायलिसिस और बाकी के प्योरिफिकेशन मेथड्स, और उसके अलावा आगे का हमारा पार्ट जिसमें हम लोग शायद प्रॉपर्टीज वगैरह पढ़ेंगे कोलॉइडल सॉल्यूशन की, क्या-क्या उनकी करेक्टरिस्टिक्स प्रॉपर्टीज होती है, वो सारी चीजें पढ़ेंगे। इसको कल से फिर से डिस्कस करेंगे। आई होप आज की क्लास में आपको सब समझ में आया होगा। तो मिलते हैं कल की क्लास में। थैंक यू वेरी मच बच्चों।